आप अपने आधार कार्ड को प्लास्टिक कार्ड के रूप में किस तरीके से घर बैठे मंगवा सकते हैं। दोस्तों, मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि जैसे कि पुराना जो आधार कार्ड होता था उसमें आपको कटने फटने या फिर पानी वगैरह से भीगने का डर रहता था। अब जो है क्या होता है कि जो प्लास्टिक कार्ड है, जो pvc कार्ड है, वो काफ़ी ज़्यादा हार्ड, काफ़ी ज़्यादा मजबूत होता है। उसमें हमें किसी भी तरह का भीगने विगने या कटने फटने का कुछ भी डर नहीं होता है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको यही चीज़ बताऊंगा कि आप किस तरीके से अपने आधार कार्ड को pvc कार्ड यानी प्लास्टिक कार्ड के रूप में घर बैठे मंगवा सकते हैं। तो इसके लिए आपको अपने मोबाइल के गूगल क्रोम पर चले जाना है और यहाँ पर आपको सर्च करना होगा आधार कार्ड। आधार कार्ड टाइप करके आपको सर्च कर देना है। उसके बाद दोस्तों, जैसे ही पहला वाला हमें वेबसाइट देखने को मिलता है U I D A I dot G O V dot in, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह से आ जाता है। अब आपको करना क्या है, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हो, यहाँ पे हमें एक ऑप्शन मिल जाता है ऑर्डर आधार pvc कार्ड। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हो कि यहाँ पे हमें एक ऑप्शन मिलता है ऑर्डर आधार pvc कार्ड, ठीक है। यानी कि आपका जो आधार कार्ड है वो pvc कार्ड में आया, जिसे हम लोकल लैंग्वेज में प्लास्टिक कार्ड भी कहते हैं। तो आपको ऑर्डर आधार pvc कार्ड पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से आ जाता है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको एक लॉगिन होने का ऑप्शन मिलता है, तो आपको सिंपली इस पर लॉगिन हो जाना है। तो चलिए हम यहाँ पे लॉगिन पर क्लिक कर लेते हैं।
जैसे।
आप लॉगिन पर क्लिक कर दोगे उसके बाद कुछ देर लोडिंग लेगा और आपके सामने यहाँ पे ऐसे आ जाता है। तो यहाँ पे आपको अपने आधार कार्ड नंबर को एंटर कर देना है। तो चलिए हम आधार कार्ड नंबर को यहाँ पे एंटर कर देते हैं। आधार कार्ड नंबर को एंटर करने के बाद नीचे में आपको जो कैप्चा यहाँ पे दिख रहा है, इस कैप्चा को भी यहाँ पे आपको भर देना है। तो चलिए हम कैप्चा को भी यहाँ पे भर देते हैं। कैप्चा को भर देने के बाद नीचे आपको सेंड ओटीपी का एक ऑप्शन मिलेगा, तो आपको सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपके मोबाइल नंबर में एक ओटीपी भेजा जाएगा। तो चलिए हम वेट कर लेते हैं। देखिए ओटीपी आ चुका है और इस ओटीपी को यहाँ पे आपको फिलअप कर देना है। तो चलिए ओटीपी को हमने फिलअप कर दिया है। तो उसके बाद हमें क्या करना है, नीचे में हमें लॉगिन होने का एक ऑप्शन मिलता है, आपको लॉगिन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही लॉगिन पर क्लिक कर दोगे इसके बाद दोस्तों कुछ देर लोडिंग लेता है। उसके बाद जैसे कि आप लोग देख सकते हो हमारा ओटीपी गलत हो चुका है, तो एक बार हम फिर से ट्राई करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने फिर से ओटीपी को फिल कर दिया है। अब यहाँ पे आपको लॉगिन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लॉगिन पर क्लिक कर दोगे इसके बाद दोस्तों आप आधार कार्ड के ऑफिशियल वेबसाइट पर लॉगिन हो जाओगे। उसके बाद यहाँ पे आपको सर्विसेज देखने को मिल जाते हैं। फिर आपको सेकंड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, ऑर्डर आधार pvc कार्ड का। तो आपको इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों इस तरह से आ जाता है। तो यहाँ पे आपको किसी भी तरह का डिटेल्स डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं अभी ही इस पर लॉगिन हो चुका हूँ। तो यहाँ पे आपको नीचे चले आना है। जैसे ही आप नीचे आओगे यहाँ पे आपको अपना आधार कार्ड में जो फोटो है वो फोटो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। साथ में यहाँ पर नेम, डेट ऑफ बर्थ और साथ ही साथ आपका सारा एड्रेस भी देखने को मिल जाता है, ठीक है। उसके बाद नीचे पे आपको नेक्स्ट का एक ऑप्शन मिलता है, तो आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको इस पर टिक लगा देना है। जैसे ही आप इस पर टिक लगा दोगे, इसके बाद नीचे आपको मेक पेमेंट का ऑप्शन मिलता है, तो आपको मेक पेमेंट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप मेक पेमेंट पर क्लिक कर दोगे, इसके बाद ये आपको रिडायरेक्ट कर देगा जहाँ से आप पेमेंट करोगे। तो यहाँ पे आप किस मेथड से पेमेंट करना चाहते हो, debit card, credit card, wallet, net banking, UPI, Paytm, सभी तरह से आप यहाँ पे पेमेंट कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जैसे कि देखने को मिल रहा होगा कि पचास रुपये हमें इसके लिए पेमेंट करने पड़ेंगे। तो आप यहाँ से पेटीएम, यूपीआई, नेट बैंकिंग वगैरह से पेमेंट कर सकते हो। जैसे ही आप पेमेंट कर दोगे, इसके बाद दोस्तों आपके सामने एक रसीद जनरेट हो जाएगा। इसके बाद आपको इंतज़ार करना है दस पंद्रह दिन के अंदर आपका प्लास्टिक आधार कार्ड जो है आपके घर के पते पर पहुंच जाएगा। तो दोस्तों मैं अभी इसमें पेमेंट नहीं कर रहा हूं क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी एक आधार कार्ड प्लास्टिक का जो है आया हुआ है। तो हम आपको इसमें सिर्फ बताने के लिए ये वीडियो बनाए थे। तो दोस्तों उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आते हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।